हेलो फ्रेंड्स, अब हम बनाएँगे सेंटा कार्ड। इसके लिए मैंने मम्मी की चूड़ियों के साइज़ के सर्कल कट कर लिए हैं और इस सर्कल को मैंने एक साइड से ज्वाइन रखा है, कट नहीं किया है। ये देखिए, इसके लिए मैंने पुराने शादी के कार्ड का यूज़ किया है। आपके घर भी बहुत होंगे, आप भी यूज़ कीजिए। इसके बाद इसी के साइज़ के मैंने दो वाइट पेपर ले लिए हैं सर्कल कट में, जो हम इस पर इस तरह से पेस्ट कर देंगे। इस तरह से इस पर ग्लू लगा करके हम इस पेपर के ऊपर इसे पेस्ट कर देंगे और सेकंड वाला भी बिल्कुल इसी तरह पेस्ट कर देंगे। अब हमने दोनों साइड में ये पेपर पेस्ट कर लिया है और अब हम आगे से सेंटा का फेस बनाएँगे। फेस बनाने के लिए हमने एक वेस्ट पेपर लिया है जिस पे हम एक छोटा सर्कल ड्रॉ कर देंगे इस तरह, और फिर सर्कल के साइड से इस तरह बच्चे स्मॉल सी बनाते उस शेप में बनाएँगे और फिर इसकी कटिंग कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, ये हमने इसकी कटिंग कर ली है और अब हम इसको इस सर्कल के ऊपर पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के लिए हम ये देखेंगे कि ये हमारा कार्ड किस साइड से खुल रहा है और इसके टॉप पे हम लगा देंगे ग्लू या फेविकॉल और फिर हम अपनी इस कटिंग को इसके ऊपर इस तरह से पेस्ट कर देंगे। ये बन गया उसका फेस। बन जाने के बाद जो शादी का बचा हुआ कार्ड है उस पर हम एक छोटी सी कैप ड्रॉ कर लेंगे और उसकी कटिंग कर लेंगे इस तरह से इसकी हम कटिंग कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड, ये हमने कट कर लिया। अब हम यहाँ लगाएंगे ग्लू और इसके हेड पर इस तरह से पेस्ट कर देंगे। ये हम इसके हेड पे इस तरह से पेस्ट कर देंगे इसकी कैप को। अब फेस को और अच्छा बनाने के लिए हम एक छोटा सा पिंक कलर का सर्कल ले लेंगे और इस सर्कल को नीचे से थोड़ा सा इस तरह से फोल्ड कर देंगे और इसको कट करके यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। इस तरह से बिल्कुल पेस्ट कर देंगे। और अब हम इसके ऊपर बनाएंगे इसकी नोज़। नोज़ बनाने के लिए हम वाइट पेपर की कटिंग करेंगे। इसकी मूछें बनाने के लिए पहले हम इस तरह से छोटे से पेपर को ले लेंगे, इसको फोल्ड कर देंगे और फोल्ड करने के बाद पेंसिल से हम इस पे पहले इस तरह से मूछों को ड्रॉ करेंगे और फिर इसकी कटिंग कर लेंगे।
ये हमने इसकी मूछें कट कर ली और अब लगा देते हैं इसको इसके फेस पर। यहाँ हम लगाते हैं इसकी मूछें और इन मूछों के ऊपर एक छोटा सा रेड कलर का कार्ड भी लगा देंगे जो इसकी नोज़ का इफ़ेक्ट देगा, बिल्कुल इस तरह। और अब हम बना देंगे इसकी आईज़। आईज़ बनाने के लिए हम इस तरह से पेन से सर्कल ड्रॉ कर देंगे। और ये बन गया इसका फेस। अब हम इसके टॉप पर लगा देंगे थर्माकोल की मैंने बॉल को हाफ कट कर लिया और इसको अब हम इसके टॉप पर इस तरह से लगा देंगे। ये बन जाएगा हमारे सेंटा का फेस। फेस बन जाने के बाद हम इस ब्लैक पेपर को यहाँ पेस्ट कर देंगे। इसको मैंने थोड़ा सा बेल्ट का शेप दिया है येलो कलर के पेपर से और इसको यहाँ पेस्ट कर देंगे। इस तरह से हम इसकी बेल्ट को बना देंगे। ये बन गया हमारा सेंटा। और अब हम इसकी कैप पे भी लगा देंगे थोड़ा सा वाइट पेपर। अब इसकी कैप पर हम ये लगा देंगे वाइट पेपर। जो पेपर हमारा एक्स्ट्रा होगा उसको कट कर देंगे या पीछे पेस्ट कर देंगे। कैप के पीछे आप इसको पेस्ट भी कर सकते हैं और कट भी कर सकते हैं, जैसी आपकी विश हो। मैंने इसे पेस्ट कर दिया है। तो ये बन गया हमारे सेंटा और ये बन गया प्यारा सा कार्ड। और इसके अंदर आप अपने फ्रेंड्स को लिख सकते हैं merry Christmas. Thanks for watching.